नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आपको पता कि हम एनसीईआरटी को डिस्कस कर रहे हैं, तो आज हम बात करेंगे Economy की और चौथी क्लास रहेगी। और देखिए चैप्टर जो रहेगा नाइन्थ क्लास का, भारत में खाद्य सुरक्षा। तो उसमें जो भी महत्वपूर्ण जानकारी दे रखी है जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है, तो वह सारी जानकारी को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे क्वेश्चंस एमसीक्यूज़ के माध्यम से। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले जो आपको थंबनेल में प्रश्न दिखाई दे रहा है, जिन जिनको इनका इसका आंसर पता है तो वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है कि नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा या कौन से कथन सही हैं। पहला है कि बफर स्टॉक भारतीय खाद्य निगम के माध्यम से सरकार द्वारा अधिप्राप्त अनाज, गेहूं और चावल का भंडार है। दूसरा है कि न्यूनतम न्यूनतम समर्थन कीमत के अंतर्गत सरकार द्वारा किसानों को उनकी फसल के लिए पहले से ही घोषित कीमतें दी जाती हैं। तो बताइए इनमें से कौन से कथन या कौन सा कथन सही है। तो देखिए इस प्रश्न का जो राइट आंसर रहेगा बे रहेगा एक और दो दोनों, यानी कि दोनों ही कथन क्या है, दोनों ही कथन सही है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है निर्गम कीमत यानी कि इशू प्राइस का अभिप्राय है। तो देखिए समाज के गरीब तबकों को बाजार कीमत से कम कीमत पर अनाज का वितरण करना, इसे क्या कहते हैं, इशू प्राइस। तो ये भी आप याद रखेंगे, महत्वपूर्ण जानकारी है। सरकार भारतीय खाद्य निगम यानी कि एफसीआई के माध्यम से अनाज, गेहूं एवं चावल का भंडारण करती है, जिसे बफर स्टॉक भी कहा जाता है। देखिए पिछले पहले प्रश्न में इसलिए मैंने डिस्कस नहीं किया क्योंकि दूसरे प्रश्न में भी इस पर ही बात होनी थी। तो बफर स्टॉक क्या होता है, एफसीआई के माध्यम से सरकार द्वारा अनाज, गेहूं एवं चावल का भंडारण करना, जिसे बफर स्टॉक कहते हैं। क्यों करती है सरकार ऐसा? सरकार ऐसा इसलिए करती है ताकि अनाज कमी वाले क्षेत्रों में और समाज के गरीब वर्गों में बाजार कीमत से कम कीमत पर अनाज का वितरण किया जा सके, और इस कीमत को कहते हैं निर्गत कीमत या इशू प्राइस। नेक्स्ट प्रश्न है, राशन कार्ड के संदर्भ में नीचे दिए गए युग्मों में कौन सा सही सुमेलित है। अंत्योदय कार्ड लोगों के लिए, तो निर्धन में भी निर्धन, बीपीएल कार्ड के लोगों के लिए गरीबी रेखा से नीचे, एपीएल कार्ड अन्य लोगों के लिए। यानी कि जहां पर देखिए कैटेगरीज दे रखी है कि जो निर्धन में भी निर्धन होगा अंत्योदय कार्ड उसके लिए है, गरीबी रेखा से जो नीचे रहता है उसके लिए बीपीएल कार्ड और अन्य लोगों के लिए एपीएल कार्ड। आपने बताना है कि कौन से युग्म इसमें सही सुमेलित हैं, क्या ये सारे सही सुमेलित है या कोई भी सही सुमेलित नहीं है। तो देखिए इसमें सारे ही युग्म पहले से ही सही सुमेलित हैं। देखिए राशन कार्ड तीन प्रकार के होते हैं, जो कि आपका थंबनेल में जो प्रश्न पूछा गया है। राशन कार्ड तीन प्रकार के होते हैं, जो गरीबों में भी गरीब हैं यानी कि निर्धनों में भी निर्धन लोगों के लिए अंत्योदय कार्ड, गरीबी रेखा से नीचे के लोगों के लिए बीपीएल कार्ड और अन्य लोगों के लिए एपीएल कार्ड। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारत सरकार के द्वारा खाद्य सुरक्षा के संबंध में शुरू की गई विभिन्न योजनाएं एवं उनके लक्षित समूहों के संदर्भ में कौन से युग्म सही सुमेलित हैं। तो योजना का नाम है सार्वजनिक वितरण और लक्षित समूह सर्व सर्वजनीन यानी कि सब सभी लोगों के लिए दूसरा है लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, निर्धनों में सबसे निर्धन और गैर निर्धन। अंत्योदय योजना निर्धनों में सबसे निर्धन। अन्नपूर्णा योजना पिछड़े ब्लॉक। तो आपने बताना इनमें से कौन से युग्म सही सुमेलित हैं। तो देखिए एक दो तीन सही सुमेलित है, जो कि चौथा है जो अन्नपूर्णा योजना है वो सही सुमेलित नहीं है। तो वो सही सुमेलित क्यों नहीं है, उसका सही सुमेलन क्या होगा यानी कि, तो वो हम इस अभी डिटेल में देखते हैं। तो देखिए एक दो तीन सही सुमेलित हैं। सार्वजनिक वितरण प्रणाली खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने की दिशा में भारत सरकार का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कदम है। प्रारंभ में ये प्रणाली सबके लिए थी, निर्धनों और गैर निर्धनों के बीच कोई भेद नहीं किया जाता था। बाद के वर्षों में सार्वजनिक वितरण प्रणाली को अधिक लक्षित बनाने के लिए संशोधित किया गया। उन्नीस सौ बानवे में देश के 1700 ब्लॉकों में संशोधित सार्वजनिक वितरण प्रणाली आरपीडीएस शुरू की गई। इसका लक्ष्य दूर दराज और पिछड़े क्षेत्रों में सार्वजनिक वितरण प्रणाली से लाभ पहुंचाना था। जून उन्नीस सौ सत्तानवे में सभी क्षेत्रों में गरीबों को लक्षित करने के सिद्धांत को अपनाने के लिए लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी कि टीपीडीएस प्रारंभ की गई। ये पहला मौका था जब निर्धनों और गैर निर्धनों के लिए विभेदक कीमत नीति अपनाई गई। इसके अलावा 2000 में शुरू की गई अंत्योदय अन्न योजना, जो गरीबों में भी सर्वाधिक गरीब, तथा अन्नपूर्णा योजना। देखिए अन्नपूर्णा योजना का जो युग्म था वो गलत सुमेलित था। तो क्यों से गलत सुमेलित था? तो अन्नपूर्णा योजना जो कि दीन वरिष्ठ नागरिक समूहों को लक्षित करके हुए बनाई थी, और लेकिन ऑप्शन में क्या दे रखा था, इसका जो सुमेलन किया गया था वो किसके साथ किया गया था, पिछड़े ब्लॉक। तो इसका सही जो सुमेलित किया जाएगा तो किसके साथ किया जाएगा? अन्नपूर्णा योजना का लक्ष्य क्या था? दीन वरिष्ठ नागरिक समूहों को लक्षित करते हुए जो योजना बनाई गई थी। तो देखिए क्लास नाइन्थ के चैप्टर में भारत में खाद्य सुरक्षा से इतने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते थे, वो मैंने आपके सामने डिस्कस किए। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। इसी तरह की महत्वपूर्ण वीडियो आगे भी हमारे चैनल पर आती रहेंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। देखिए जब आप बेल आइकन को प्रेस करते हैं तो आपको तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं, तो उसमें जो ऑल रहता है उसको आपने क्लिक करना है ताकि आपको हमारे नोटिफिकेशन मिलते रहे, जो भी हम महत्वपूर्ण अपडेट जो, जो भी आगे क्लासेस आएंगी वो आप तक पहुंचती रहे।